की ओर जो बीजापुर से आ रही है। पुलिस और माओवादियों के बीच आधे घंटे तक हुई मुठभेड़। मुठभेड़ के बाद भागे नक्सली, माओवादी कैंप किया गया ध्वस्त। मौके से विस्फोटक माओवादी साहित्य और माओवादी सामग्री बरामद। सशस्त्र माओवादी के उपस्थिति की मिली थी सूचना। वहीं आपको बता दें कि माओवादी विरोधी अभियान पर निकली थी टीम और महाराष्ट्र chhattisgarh पुलिस की संयुक्त कार्रवाई हुई है। इस खबर की अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता सतीश अल्लूर जुड़ चुके हैं। जी सतीश, बताइए कि पुलिस और माओवादी के बीच आधे घंटे तक मुठभेड़ हुई, इसकी पूरी जानकारी दीजिए।
बिल्कुल, भोपालपट्टनम थाना क्षेत्र अंतर्गत बारेगुड़ा के जंगलों में माओवादी माओवादियों के अधिसूचना पर जो है महाराष्ट्र और chhattisgarh के सीमा बल के जो जवान उस एरिया निकले थे और उस एरिया जाने के बाद में वहां पे कुछ इनपुट मिला उनको और इनपुट के दरमियान ही जो है माओवादियों के द्वारा उनके ऊपर में फायरिंग किया गया। फायरिंग के दरमियान सशस्त्र बल के जो सेना थे वो वो लोगों ने भी जवाबी कार्रवाई की और जवाबी कार्रवाई में ही जो बाकी माओवादी थे बीस से पच्चीस माओवादियों की जो है संख्या बताई जा रही है और वो माओवादी भाग खड़े हुए और बाकी उनके जो क्या है वहां पे ध्वस्त किया गया। और गढ़चिरौली पातागुड़ेम से जो सिक्स सिक्सटी जो महाराष्ट्र की बटालियन है तथा भोपालपट्टनम से जो डी आर डी और बारेगुड़ा की ओर जो निकली टीम थी, ये दोनों की संयुक्त कार्रवाई है और इस संयुक्त कार्रवाई में पुलिस को बड़ी सफलता मिली है कि आ, उनके द्वारा जो जखीरा जो रखे थे माओवादी पूरी सामग्री जो जखीरा रखे थे ध्वस्त करने, कैंप ध्वस्त करने के पश्चात उनको हथियार लिया गया है।
जी तमाम जानकारी के लिए धन्यवाद सतीश।
जी।
तो ये थी बड़ी खबर जहां पुलिस और माओवादी के बीच आधे घंटे तक मुठभेड़ हुई है। वहीं आपको बता दें कि नक्सली वहां से भाग निकले और महाराष्ट्र chhattisgarh पुलिस की संयुक्त कार्रवाई हुई है।